नमस्कार। आज जेपीएससी से संबंधित एक अहम सूचना निकल कर के आ रहा है और वो सूचना क्या है, मैं वो सूचना आप सभी को देना चाहता हूँ। और ये सूचना क्या है, तो सूचना जनरली आयोग के द्वारा जो निकल कर के आ रहा है तो वो आ रहा है कि रिज़ल्ट डीपी से पहले देने का बात आ रहा है, लेकिन इस बात में कितना सच्चाई है? आयोग के द्वारा क्या डीपी के पहले, दुर्गा पूजा के पहले आंसर की जारी किया जाएगा और रिज़ल्ट, या केवल आंसर की जारी किया जाएगा? इसके बारे में हम लोग पहले समझने का प्रयास करते हैं कि क्या आयोग कर रही है। अभी रिसेंट में आपको पता है कि 19 सितंबर को एग्ज़ाम हुई थी जेपीएससी का, सेवन एट नाइन टेन। इस जेपीएससी का जब एग्ज़ाम हुआ 19 सितंबर को पीटी का एग्ज़ाम हुआ है। अब देखना है कि सरकार इस पीटी का आंसर की और रिज़ल्ट कब प्रकाशित करेगी। सर की आंसर की जब आयोग के द्वारा जारी किया गया था तो कहीं ना कहीं इस आंसर की में काफ़ी विवाद रहा है। इस आंसर की को फिर से आयोग री रिवाइज करके जारी करेगी, लेकिन इसके लिए कितना समय लेगी आयोग? तो देखिए, आंसर की मुझे लगता है लगभग सात से आठ तारीख से पहले हो सकता है। सात या आठ तारीख से पहले, सेवन्थ या एट अक्टूबर से बिफोर आयोग के द्वारा फिर से प्रकाशित किया जाएगा, आपका री आंसर की जारी किया जाएगा। एक बार उन्होंने प्रकाशित किया, उसमें से कुछ प्रश्न गलत थे तो उसके लिए फिर से आयोग जारी करेगी। तो मेरे पास जो सूचना है सात से आठ तारीख के बीच में फिर से आयोग इसका आंसर की जारी करेगी। लेकिन इस पीटी का रिजल्ट कब आएगा? रिजल्ट रिजल्ट कब आएगा? अब इस पे रिजल्ट पे भी दो बात है। अब ये दो चीज़ें क्या है? रिजल्ट क्या सरकार दुर्गा पूजा से पहले प्रकाशित करेगी या दुर्गा पूजा के बाद? ये भी एक अहम सवाल है। स्टूडेंट का, बहुत सारे स्टूडेंट का क्वेरी है कि सर रिज़ल्ट कब आएगा। तो रिज़ल्ट को लेकर के आप निश्चित रहें कि सरकार दुर्गा पूजा डीपी से पहले प्रकाशित करेगी। मेरे पास जो इन्फॉर्मेशन आया है, मेरे पास सूचना के आधार पर मैं बता सकता हूँ कि 14 अक्टूबर के पहले, चौदह अक्टूबर के पहले प्रकाशित किया जा सकता है। यानी आपको पता है कि अब दुर्गा पूजा का पूजा बहुत नियर है, तो इस डीपी से पहले सरकार रिजल्ट भी प्रकाशित करेगी। लेकिन अब यहाँ पे एक अहम सवाल है, वो एम आर सीट प्रारंभ हो गया है चेक होना, लेकिन अब देखने वाली बात है कि काफ़ी ओ एम आर है, तो अब ओ एम आर सीट करने में भी कुछ समय लगेगा। तो हो सकता है बहुत सारे अगर स्टाफ छुट्टी में चले जाएं तो फिर यहाँ एक संशय वाली बात हो रहा है कि आयोग फिर हो सकता है कि ये अक्टूबर का जो बात निकल करके आ रहा है यहाँ ना हो करके फिर डीपी के बाद हो सकता है, डीपी के बाद आफ्टर हो जाएगा। अभी बात आ रहा है रिजल्ट का डीपी का पहले चौदह अक्टूबर से बिफोर, चौदह अक्टूबर से बिफोर आ रहा है। लेकिन अगर यहाँ पर जो सरकारी एम्प्लॉई हैं, जो सरकार में एम्प्लॉई अभी बैठे हुए हैं, जो क्वेश्चन चेक कर रहे हैं, अगर वो छुट्टी में चले जाएं तो हो सकता है यहाँ थोड़ा सा परेशानी बढ़ सकती है आयोग को, और यहाँ पे रिज़ल्ट प्रकाशित करने में परेशानी हो सकती है, जो एक तिथि निर्धारित की जा रही है। चूँकि आयोग का भी कोई तिथि घोषित नहीं हुआ है, ये मेरा मानना है, और जो मेरे पास इनपुट्स आ रहे हैं ये चौदह अक्टूबर का है। लेकिन तब जब पूरा ओ एम आर चेक हो जाए सीट, पूरा ओ एम आर सीट पूरा चेक हो जाएगा, तो उम्मीद है कि चौदह अक्टूबर से बिफोर रिज़ल्ट आ सकता है। और इस रिज़ल्ट से पहले आपको सात से आठ दिन के अंदर अंदर, यानी हम कह सकते हैं आप आज हो गया तीन, आज कितना तारीख है आपका तीन, तो तीन है और तीन चार दिन और वेट कर लीजिए, तो कुल मिलाकर के सात से आठ तारीख के बीच में हो सकता है आपका आंसर की फिर से रिवाइज होकर के आयोग के द्वारा प्रकाशित किया जा सकता है। तो यहाँ एक अहम सवाल था स्टूडेंट का मन में कि सर उन्नीस सितंबर को एग्ज़ाम हुआ, इतना जल्दी रिज़ल्ट आ पाएगा? बिल्कुल आएगा, ऑफ कोर्स आएगा, क्योंकि आपको पता है ना कि इसमें आंसर की को लेकर के जब आयोग के द्वारा, चूँकि क्वेश्चन इसमें से बहुत सारा JPSC का कुछ कुछ क्वेश्चन में विवाद था, उस विवाद को देखते हुए आयोग ने एग्जामिनेशन के बाद दो तीन दिन के अंदर, तीन चार दिन के अंदर अंदर उन्होंने अपना आंसर की प्रकाशित किया। और उसके बाद में जब आंसर की आयोग के द्वारा आया तो उसमें बहुत सारे कुछ कुछ क्वेश्चन था जिसमें कंट्रोवर्सी था, विवाद था। तो उसके बाद से आयोग ने पुनर्विचार करके फिर से री रिजल्ट यानी री आंसर की प्रकाशित करने का निर्णय लिया है और ये सात से आठ तारीख के बीच में आने का उम्मीद है। हो सकता है इससे पहले आ जाए, तो इसके लिए घबराने की आवश्यकता नहीं है, फिर से आप मैच कर लीजिएगा।
अब रहा सवाल रिज़ल्ट, तो रिज़ल्ट हमने क्या हमने कहा कि यहाँ डीपी का भी एक माहौल आ रहा है, डीपी का सीन आ रहा है यहाँ। अब डीपी आने वाला है, अब डीपी तो आ ही गया है। तो अब डीपी के संदर्भ में ओएमआर तो चेक होना प्रारंभ हो गया है, लेकिन जब डीपी आ गया है तो यहाँ हो सकता है कि अगर जो एम्प्लॉई हैं अगर वो छुट्टी में चले जाएं तो हो सकता है यहाँ थोड़ा फंस सकता है मामला, और यहाँ फंसता हुआ दिख भी रहा है। अगर लेकिन अगर छुट्टी में नहीं जाए तो हो सकता है चौदह अक्टूबर से पहले आपका रिज़ल्ट प्रकाशित हो जाए। यहाँ पे रिज़ल्ट आपका आ सकता है, रिज़ल्ट बिल्कुल आ सकता है रिज़ल्ट। लेकिन प्रयास आयोग का है कि हम डीपी से पहले लोगों को रिज़ल्ट दे दें। और उसके बाद में फिर न्यू वैकेंसीज़ का बात भी आ रही है, तो न्यू वैकेंसीज़ उम्मीद है कि जनवरी से लेकर के मार्च के बीच में प्रकाशित हो वैकेंसीज़। तो कुल मिलाकर के अभी का रिसेंट का जो चर्चा में अभी था उस बात को हमने आपके सामने रखा। इस बात को आप विशेष ध्यान में रखिएगा, क्योंकि हो सकता है चौदह अक्टूबर से पहले आयोग रिज़ल्ट प्रकाशित करे और सात से आठ तारीख से पहले हो सकता है आपका, आज तीन तारीख है, चार दिन तीन दिन के अंदर अंदर हो सकता है आपका री आंसर की फिर से आ जाए। तो आप पेशेंस रखिए, फिर से आप करेक्शन कर लीजिएगा, आयोग क्या आंसर भेजती है उससे आप मैच कीजिएगा। उसमें भी अगर कोई विवाद रहता है तो फिर आप आयोग से अपना वहाँ पर रख सकते हैं बात, और इस पर विचार फिर से किया जा सकता है। तो आज के लिए हम इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं।